अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज की ये जो वीडियो है ये बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है। कोशिश करें कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखें और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप लोग काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये आप लोगों की तरफ से इनाम होता है और हमारे लिए मोटिवेशन होती है।
नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ नहीं दबाना बाबा लेकिन।
तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल आज की वीडियो के आउटकम्स देख लेते हैं ताकि आप लोगों को पता चले कि हम लोग इस वीडियो में एक्सप्लेन क्या करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल हम लोग इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे कि वो कौन सी फील्ड्स हैं जिनका जो है वो सेवनटीन ग्रेड जो है वो जॉब मिलती हैं, या वो कौन सी ऐसी फील्ड है जिनका सिक्सटीन ग्रेड जॉब होती है, या वो कौन सी फील्ड है जिसमें जो है वो आप लोग अपना प्राइवेट clinic ओपन कर सकते हो, या वो कौन सी ऐसी फील्ड है जिसमें आप लोग अपना प्राइवेट clinic ओपन नहीं कर सकते। इस वीडियो बनाने का मकसद जस्ट ये था क्योंकि हर एक स्टूडेंट का ये कंसर्न होता है, वो उसका क्वेश्चन होता है, उसके पास ये एक किस्म की कन्फ्यूजन ही होती है कि लाइक क्या वो जो कोई स्पेसिफिक डिग्री कर रहा है या सेलेक्ट करेगा तो क्या उसमें वो अपना लाइक प्राइवेट clinic ओपन करके अपना बिजनेस या इस तरह से कुछ स्टार्ट कर सकता है या नहीं कर सकता। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग ये तमाम जो है पैरामीटर्स जो है वो डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि वो ऐसी कौन सी फील्ड्स हैं जिसमें आपको सेवनटीन्थ ग्रेड की जॉब ऑफर की जाती है। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल हमारे पास इसमें लिखा गया है कि डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी। अब डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी एक फाइव ईयर प्रोग्राम है, ठीक है। जब आप जब आप लोग अपने five years of education complete करते हो उसके बाद आप लोगों की हाउस जॉब होती है और हाउस जॉब के बाद अगर आपको गवर्नमेंट जॉब मिलती है तो वो सेवनटीन्थ ग्रेड जॉब होती है। आफ्टर दैट हम लोग बात करते हैं डॉक्टर ऑफ फार्मेसी की। तो यार डॉक्टर ऑफ फार्मेसी भी हमारे पास फाइव ईयर्स प्रोग्राम है और ये भी आप लोगों के पास, इसमें भी आप लोगों को सेवनटीन्थ ग्रेड की जॉब ऑफर की जाती है। थर्ड नंबर पर ये जो डी वी एम लिखा हुआ है डॉक्टर ऑफ वेटरनरी, तो यार ये सेवनटीन ग्रेड की जॉब नहीं होती, ये गलती से यहाँ पर लिखा गया है, तो आप लोग इसको भी अपने जहन में रखें कि D V M is not included in the seventeen grade job, ठीक है। ये भी सिक्सटीन ग्रेड की जॉब होती है, ठीक है। तो ये वो तमाम फील्ड्स थी, बल्कि दो ही फील्ड्स हैं जो कि सेवनटीन ग्रेड की हैं, एक M B B S B D S के अलावा ये जो दो फील्ड्स हैं इसमें आपको सेवनटीन ग्रेड की जॉब जो है वो ऑफ़र की जाती है। और ये वो वाहिद फील्ड है जिसमें आपके नाम के साथ प्रीफिक्स डॉक्टर भी जो है वो लगाया जाता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि वो कौन सी फील्ड है जिसमें आपको सिक्सटीन ग्रेड जॉब जो है वो ऑफ़र की जाती है। तो आप लोगों के पास जितने भी बी एस प्रोग्राम्स हैं वो करने के बाद आप लोगों को जो है वो सिक्सटीन ग्रेड की जो है वो जॉब ऑफर की जाती है। उसमें हमारे पास इंक्लूड है एम एल टी, ठीक है, medical lab technology, B S N. अब यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स कहते हैं कि नहीं B S N seventeen grade job है। नहीं जी, ये सेवनटीन ग्रेड जॉब नहीं है, ये सिक्सटीन ग्रेड्स की जॉब में इंक्लूडेड होती है। उस पर आप लोगों के पास आता है B S dental, renal dialysis, anaesthesia, cardiac perfusion, cardiology, neurophysiology, radiology. Radiology के बाद आप लोगों के पास health technology, surgical, optometry, emergency, respiratory therapy, occupational therapy, audiology, prosthetic and orthotics, speech and language therapy या पैथोलॉजी। तो यार ये वो तमाम बी एस प्रोग्राम्स हैं। इसके बाद आप लोगों को जो है वो सेवनटीन ग्रेड जॉब जो है वो ऑफ़र की जाती है।
और बीएसएन का भी आप लोग ध्यान में रखो कि ये सिक्सटीन ग्रेड जॉब होती है, ठीक है, ये सेवनटीन नहीं होती क्योंकि ये बी एस प्रोग्राम है, ठीक है, bachelor in the science of nursing, तो इसमें भी आप लोगों को सिक्सटीन ग्रेड की जॉब जो है वो ऑफ़र की जाती है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि हमारे पास वो ऐसी कौन सी फील्ड्स हैं जिसमें हम लोग अपना clinic ओपन कर सकते हैं। तो उसमें हमारे पास कुछ फाइव ईयर प्रोग्राम्स भी आते हैं और कुछ फोर ईयर प्रोग्राम्स भी आते हैं। तो देखते हैं कि हमारे पास वो कौन कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं जिसमें हम लोग अपना clinic ओपन कर सकते हैं। तो यार फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों के पास है डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी। जिस वक्त आप लोग जो है वो अपनी five years of education complete करते हो डीपीटी, उसके बाद आप लोगों के पास हाउस जॉब होती है। हाउस जॉब कंप्लीट करने के बाद आप लोगों के पास तीन जो है वो रास्ते होते हैं या तीन ऑप्शंस होती हैं। या तो आप लोग गवर्नमेंट जॉब करो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, या तो आप लोग किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जो है वो एज आ फिजियोथेरेपिस्ट काम करो, या इसमें आप लोग फर्दर अपना clinic, अपना बिजनेस, अपना सेटअप भी जो है वो ओपन कर सकते हो। दूसरे नंबर पर हमारे पास डॉक्टर ऑफ वेटरनरी आता है। अब डॉक्टर ऑफ वेटरनरी हमारे पास जो पेट्स होते हैं, ठीक है, जानवरों का डॉक्टर, तो ये लोग अपना clinic ही ओपन करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. तो इसमें भी आप लोग अपना बिजनेस वगैरह जो है वो स्टार्ट कर सकते हो। तीसरी चीज़ हमारे पास आती है डॉक्टर ऑफ फार्मेसी, ठीक है। या तो इसमें आप लोगों के पास दो ऑप्शन होते हैं, five years of education complete करने के बाद या तो आप लोग किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री या कंपनी के साथ काम करो, या फिर आप लोग अपनी फार्मेसी जो है वो ओपन कर लो, ठीक है। तो उसके बाद हमारे पास आता है मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी। इसमें आप लोग अपने लेबोरेटरी ओपन कर सकते हो किसी भी हॉस्पिटल के साथ अपनी हो, ठीक है। तो इसमें भी आप लोग लाइक अपना बिजनेस जो है वो स्टार्टअप कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास फिफ्थ नंबर पर आता है रेडियोलॉजी। रेडियोलॉजी हमारे पास एक इंडिपेंडेंट फील्ड है। इसमें आप लोग अपना एक रेडियो रेडियोलॉजी सेंटर जो है वो ओपन कर सकते हो, जिसमें आप लोग M R I, C T scan, X-rays, ये चीज़ें जो है वो ऑफर कर सकते हो। तो ये भी एक किस्म का बिजनेस ही है, ठीक है। आप लोग किसी हॉस्पिटल के अंदर भी काम कर सकते हो और किसी clinic के बाहर आउटसाइड आप अपना रेडियोलॉजिक सेंटर भी ओपन कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास occupational therapy, speech and language therapy या पैथोलॉजी, और हमारे पास ये जो प्रोस्थेटिक एंड ऑर्थोटिक्स है, इनमें भी आप लोग अपना clinic ओपन कर सकते हो, ठीक है। कि वो तमाम ऐसी फील्ड्स हैं जिसमें आप लोग इंडिपेंडेंटली काम कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको किसी के अंडर काम नहीं करना होता, आप अपनी मर्ज़ी से, आपकी मर्ज़ी है कि आप गवर्नमेंट जॉब करते हो, किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब करते हो या अपना सेल्फ बिजनेस करते हो, ठीक है। It's all up to you. तो I think ये बेस्ट फील्ड है, ठीक है। स्टूडेंट्स क्वेश्चन करते हैं कि हमारे पास सबसे अच्छी फील्ड्स कौन सी हैं, तो यार सबसे अच्छी फील्ड आपके इंटरेस्ट के साथ साथ अगर आप लोग आपका बिजनेस माइंडेड है तो आप इन फील्ड्स को जो है वो चूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें आप लोग अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर किसी स्टूडेंट को जो है वो गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलती या प्राइवेट में उसको मज़ा नहीं आ रहा तो वो अपना सेल्फ बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। तो आप लोग इन फील्ड्स को अवेल कर सकते हो, ये अच्छी फील्ड हैं।
उसके बाद लास्ट में हम लोग बात करते हैं अबाउट के वो कौन सी ऐसी फ़ील्ड है जिसमें आप लोग अपना clinic ओपन नहीं कर सकते, अपना इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकते। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उसमें हमारे पास आ जाता है बी एस एन अब देखो एक नर्स जो होती है, उसको किसी डॉक्टर के अंडर ही काम करना होता है किसी हॉस्पिटल में। वो हॉस्पिटल गवर्नमेंट भी हो सकती है और प्राइवेट भी हो सकती है। वो इंडिपेंडेंटली अपना सेल्फ clinic ओपन नहीं कर सकती। लेकिन अगर वो नर्स किसी बैकवर्ड एरिया से है और उसका काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो यार लोग करते हैं। बैकवर्ड एरियाज़ में लोग अपना थोड़ा सा सेटअप स्टार्ट कर लेते हैं। लोगों को जनरल या बेसिक नीड्स होती हैं या बेसिक जो ज़रूरियात होती हैं मेडिसिन वगैरह हो गया, जो बेसिक ट्रीटमेंट होती है तो वो ऑफ़र कर सकते हैं। लेकिन ये इलीगल साइड पर आ जाता है, ठीक है? लेकिन अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आप कर भी सकते हो। उसके बाद हम लोग बात करते हैं डेंटल टेक्नोलॉजी। तो यार ये जो डेंटल होता है, ये किसी डेंटिस्ट के साथ हॉस्पिटल में जो है वो या clinic में जो है वो बैठते हैं, या अपना इंडिपेंडेंटली जो है वो काम नहीं कर सकते। लेकिन इनका भी बी एस एन की तरह ही होता है, अगर आपका एक्सपीरियंस है और आप किसी बैकवर्ड एरिया से हो और अपना आप ह्यूमैनिटी को वहाँ पर सर्व करना चाहते हो और आप कर सकते हो। लेकिन बात वही आई कि ये इलीगल साइड पर आ जाता है। उसके बाद आप लोगों के पास रीनल डायलिसिस आता है। अब रीनल डायलिसिस ये तो इंडिपेंडेंटली नहीं हो सकता, ठीक है? ये या तो किसी हॉस्पिटल में ही होगा, ठीक है, या आप किसी प्राइवेट clinic में, या अगर आपका एक्सपीरियंस है और आपके पास मशीनरी वगैरह मौजूद है तो फिर तो ऑब्वियसली आप कर सकते हो। लेकिन बात वो ये ये इलीगल साइड पर आता है, इसमें आपको डॉक्टर के अंडर ही काम करना होता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं एनेस्थीसिया। यार देखो एनेस्थीसिया ऐसी फ़ील्ड है जिसमें आपको ऑपरेशन से पहले अपने पेशेंट को जो है वो बेहोशी देनी होती है, एनेस्थीसिया देना होता है। अब ऑब्वियसली आप इंडिपेंडेंटली इसमें काम नहीं कर सकते, आपने ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर्स के अंडर ही काम करना होता है, ठीक है। आप लोग इसमें अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते। उसके बाद आप लोगों को आता है कार्डियक परफ्यूजन और कार्डियोलॉजी। तो यार ये भी ऐसी फील्ड्स हैं आप इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकते, ठीक है। आपको किसी हॉस्पिटल में किसी डॉक्टर के अंडर ही काम करना होता है। न्यूरोफिजियोलॉजी, न्यूरोफिजिशियन, आप लोगों ने जो है वो ये न्यूरो जो डॉक्टर्स होते हैं, ठीक है, उनके साथ बैठना होता है, इंडिपेंडेंटली आप लोग इसमें नहीं कर सकते। उसके बाद आप लोगों के पास हेल्थ टेक्नोलॉजी है, इसमें भी आप लोग नहीं कर सकते। सर्जिकल, अब सर्जिकल बंदा क्या अपना प्राइवेट clinic ओपन करके लोगों की सर्जरीज करेगा? नहीं हो सकता, और ये इलीगल है, ठीक है। इसमें आप लोगों को डॉक्टर्स के साथ ही काम करना होता है। एक बी एस टेक्नीशियन क्या ऑपरेशन करेगा, क्या सर्जरी करेगा, ठीक है, वो नहीं हो सकता। लिहाजा आप लोगों ने इसमें भी जो है वो किसी सर्जन के साथ ही काम करना होता है। उसके बाद आप लोगों के पास आता है ऑप्टोमेट्री। तो यार ऑप्टोमेट्री में आप लोगों को जो है वो डॉक्टर के साथ ही काम करना होता है, ठीक है। इसमें भी आप लोग अपना सेल्फ ओपन नहीं कर सकते। एमरजेंसी इसमें भी नहीं कर सकते। रेस्पिरेटरी थेरेपी, ठीक है, ये भी ऑब्वियसली हॉस्पिटल्स वगैरह में ही जो है वो मोस्टली होते हैं। और लास्ट पे आप लोगों के पास आता है ऑडियोलॉजी। तो इसमें यार एक चीज़ है, इसमें पहली बात हुई कि आप लोग अपना सेल्फ ओपन नहीं कर सकते। इसमें आप लोग ये जो नाक, गले और कान वाले डॉक्टर्स होते हैं उनके साथ बैठते हो, ठीक है। अगर आपका एक्सपीरियंस है और आप किसी बैकवर्ड एरिया से हो तो सेम लाइक बी एस एन और डेंटल आप लोग इसमें भी अपना कुछ ना कुछ सेटअप कर सकते हो, लेकिन ये भी हमारे पास इलीगल साइड पर आता है, ठीक है। तो ये अक्सर स्टूडेंट्स के ये क्वेश्चन थे कि हमारे पास सेवनटीन ग्रेड ग्रेड जॉब किस किस फील्ड की है, सिक्सटीन किस किस की है, वो ऐसी कौन सी फील्ड है जिसमें हम लोग अपना clinic स्टार्ट कर सकते हैं, या वो कौन सी ऐसी फील्ड है जिसमें हम लोग अपना clinic स्टार्ट नहीं कर सकते। तो यार मैंने कोशिश की है कि लाइक आप लोगों को जो है वो कंप्लीट जो है वो गाइडलाइंस दूँ। इसके अलावा अगर फर्दर आप लोगों को कोई क्वेश्चन वगैरह है, कोई क्वेरीज है, तो आप लोग जो है वो कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो, इंशाल्लाह आप लोगों को उसका रिप्लाई मिलेगा। Thank you.